अगर आप भी gajar के हलवे और बहुत सारी मिठाइयाँ खाते खाते हो गए हैं बोर, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी और झटपट से बन जाने वाली, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली ये मिठाई की रेसिपी जो जेली का भी स्वाद देगी और स्वादिष्ट मिठाई का भी। तो ये देख सकते हैं आप कितनी खूबसूरत लग रही है और अंदर से भी बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सी मुंह में घुल जाने वाली। तो चलिए हम बनाते हैं इस रेसिपी को। इस मिठाई को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा gajar. तो ये ढाई सौ ग्राम gajar है फ्रेंड्स, दो gajar है ये। और ये रेड वाली gajar अगर आप लेकर बनाएंगे तो इसे बहुत ही अच्छी बनती है। इसे हम रफली चॉप कर लेंगे और उसके बाद हम इसे एक पैन में डाल करके इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी और उसके बाद हम इसे थोड़ा बॉईल कर लेंगे। हमें इसे तब तक बॉईल करना है जब तक ये पक ना जाए, यानी कि इसे हम अगर मैश करें तो ये अच्छी तरह से मैश हो जाए, इतना हमें इसे पका लेना है फ्रेंड। तो ये आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है और मैं आपको इसे नाइफ़ की मदद से कट करके दिखला दे रही हूँ। ये आराम से जो है कट जा रही हैं। बस इसी तरह का चाहिए हमें। अब हम गैस को बंद कर देंगे और gajar को हम कर लेंगे ठंडा। इसके बाद हम इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल करके हम इसका बिल्कुल स्मूथ सा हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स कि इसमें बिल्कुल भी चंक्स नहीं होने चाहिए। ये आप देख सकते हैं हमारे जो gajar के पेस्ट हैं वो अच्छी तरह से तैयार हो चुके हैं। बिल्कुल इसी तरह का हमें चाहिए। और इधर एक बाउल में हम लेंगे कॉर्न स्टार्च, दो चम्मच हमने लिया है और एक चम्मच हमें मिल्क पाउडर लिया है। इससे हमारे जो मिठाई का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। और इसमें हम पानी डालकर इसका एक अच्छा सा घोल तैयार कर लेंगे। इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कीजिएगा ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहें फ्रेंड्स। तो ये आप देख सकते हैं ये बिल्कुल तैयार है। इधर हमने लिया है एक कढ़ाई और हमने जो बैटर तैयार किया था ना gajar का, उसे हम इसमें डाल लेंगे। और जो कॉर्न स्टार्च का हमने और मिल्क पाउडर का जो हमने घोल तैयार करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल लेंगे। और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी हमें इसे गैस पर बिल्कुल भी नहीं चढ़ाना है, वरना इसमें गुठलियाँ आ जाती हैं, लम्स से पड़ जाते हैं फ्रेंड्स। तो आप इसे ऐसे ही अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब हम इसमें डालेंगे आधे कप चीनी। आपको जितना मीठा पसंद हो आप उतना डाल सकते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा मीठे अच्छे नहीं लगते हैं। आप इसमें मीठा मेज़रमेंट करके ही डालें। मैंने दो gajar यानी ढाई सौ ग्राम gajar में आधा कप चीनी का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अच्छे से फ्लेवर के लिए, आइसक्रीम जैसा फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे वनीला एसेंस। और बहुत ही खूबसूरत से इसे कलर देने के लिए हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद ही हम इसे गैस पे चढ़ाएंगे। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा हमारा गाजरी कलर आ चुका है और देखने में बहुत ही स्मूथी और क्रीम लग रहा है। तो अब हम इसे गैस पे चढ़ाकर बिल्कुल स्लो मीडियम आंच पे हम इसे पकाएंगे। आप इसमें बिल्कुल भी हड़बड़ाहट ना दिखाएं, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं। और गैस को बिल्कुल स्लो रखें। तो ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर जो है वो चेंज होता चला जा रहा है और इसमें शाइनिंग सी आ जाती है। यही शाइन है कि अब ये जो है अच्छी तरह से पक रही है।
बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला है और एक सप्ताह तक फ्रेंड्स ये ख़राब नहीं होती है। आप इस तरह से मिठाई बनाकर किसी भी पार्टी में या फिर किसी भी तरह का कोई फेस्टिवल हो, आप उसमें इस तरह का मिठाई बनाकर रख सकते हैं। और चाहें तो आप अपने परिवार वालों के यहाँ अगर घूमने जा रहे हैं तो भी आप इस तरह की मिठाई बनाकर बहुत ही कम रेट में आप इसे लेकर जा सकते हैं। सभी बहुत ही खुश हो जाएंगे, इतना इसका टेस्ट अमेजिंग लगता है, बहुत ही सॉफ्ट, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला और कलर कितना प्यारा आया है हमारी इस मिठाई का। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप इस तरह से एक बार बनाएं मिठाइयाँ, इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा खर्च नहीं लगती है, बहुत ही कम पैसों में हम इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं और बच्चे बूढ़े सभी इसे बहुत ही शौक़ से खाते हैं। तो ये अब बन चुकी है। अब हम इसे शेप देने के लिए इसे कटोरी में डाल लेंगे। तो मैंने छोटी-छोटी सी कटोरी का इस्तेमाल किया है, आप किसी मोल्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह से मैं स्पून की मदद से इसमें एक एक चम्मच, दो दो चम्मच जितना इसमें एडजस्ट हो सकता है हम इसमें डाल देंगे। इसी तरह से मैं सारी कटोरियों में डाल लूँगी फ्रेंड्स। और इसके बाद हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे और आप 10 मिनट के बाद आप इसे देखेंगे कि ये अच्छी तरह से सेट हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लग रही है। तो ये इसी तरह से आप सभी को भर लीजिए और देख सकते हैं आप 10 मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया है तो ये देख सकते हैं बिल्कुल जेली की तरह लग रही है ना, बिल्कुल फ्लैक्सी और बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है ये। ये आप देख सकते हैं, मैं आपको इसे पलट करके भी दिखला दे रही हूँ, बहुत ही आराम से ये निकल जाती है। और अब हम इसे क्या करेंगे कि नारियल के बुरादे में इसे हम कोट कर लेंगे। कितना खूबसूरत सा हमारा मिठाई बनकर तैयार हुआ है और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी कि मैं आपको क्या बताऊं। आप इसे एक बार खुद से बनाएं और इन्जॉय करें फ्रेंड्स। आप चाहें तो इस पर थोड़े से अपने मनपसंद के कोई भी स्प्रिंकल्स वगैरह डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने इसे इसी तरह से थोड़े से स्प्रिंकल्स आइसिंग बॉल्स से डेकोरेट कर दिया है और थोड़े से हमने इस पे मिंट के पत्ते लगा दिए हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। तो आप इस तरह से बनाएं फ्रेंड्स। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी और मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को करें लाइक, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं लाती रहती हूँ। हमने इसे थोड़े से आइसिंग बॉल से स्प्रिंकल कर दिया है। कितने खूबसूरत लग रहे हैं ना ये, ऐसा लग रहा है बस देखते जाएं देखते जाएं। अब मैं आपको इसे कट करके दिखला रही हूँ कि ये कितने ज़्यादा स्मूथ और कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब। ये देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर बिल्कुल जेली जैसा है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। एंजॉय।